नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे Hindi YouTube channel HighAndHigh Education में स्वागत है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं आज के इस टॉपिक पर जो प्राइवेट स्कूल की शिक्षा व्यवस्था से जुड़ी हुई है। जी हाँ दोस्तों, बिहार के निजी स्कूल में चल रही मनमानी की एक शर्मनाक तस्वीर सामने आई है, जहां राजधानी के पाटलिपुत्रा कॉलोनी स्थित एक निजी स्कूल ने सभी बच्चों के मोजे उतरवा कर उसे पानी में भिगो दिया। तो वहीं स्कूल प्रबंधन पर यह आरोप लग रहा है कि स्कूल मैनेजमेंट द्वारा स्कूल परिसर में चार सौ रुपये में सॉक्स बेचने के लिए ऐसा किया गया है। बताते चले कि पाटलिपुत्रा कॉलोनी स्थित एक निजी स्कूल की इन छात्राओं के मुताबिक वे सभी घर से मोजे पहनकर आई थी, मगर यहां आने के बाद उन्हें दफ्तर में बुलाया गया, जहां आने पर कहा गया कि अपने अपने पैरों से मोजे उतार दो। हमने मना किया, बार बार कहते रहे कि ठंड है, लेकिन सर हमें डांटने लगे, हमें धमकी देने लगे कि परीक्षा देने से रोक देंगे। आखिरकार मजबूर होकर हमने मोजे उतार दिए। तो वहीं छात्राओं की माने तो मोजे उतरवाने के बाद उसे पानी में भिगो दिया गया। इनका आरोप है कि स्कूल मैनेजमेंट द्वारा स्कूल परिसर में चार सौ रुपये में सॉक्स बेचे जा रहे हैं। सभी पर दबाव बनाया जा रहा है कि वे बाहर से नहीं, यहाँ से सॉक्स खरीदे। इस घटना के बाद छात्राओं ने स्कूल परिसर में जमकर बवाल काटा। इस घटना के बाद अभिभावकों में भी जबरदस्त गुस्सा देखने को मिल रहा है। तमाम लोग स्कूल प्रबंधन के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। हालांकि अभी तक इस मामले में स्कूल प्रबंधन की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं मिल पा रही है। कोई भी सामने आकर बयान देने को तैयार नहीं है। ऐसे में सरकार को जल्द से जल्द स्कूलों में चल रही इन मनमानियों के खिलाफ कोई ठोस कदम उठाना चाहिए। तो दोस्तों, इस टॉपिक पे इतना ही। इससे संबंधित तमाम अपडेट्स पाने के लिए हमारे Hindi YouTube channel HighAndHigh Education को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।